आरे अक्खिल्स कलेक्षन के रामने कोई कुछ बोल सकता है क्या आखिल भाई तो स्वागत है आपका अक्खिल्स कलेक्षन में अगर आपके पास 9 वोल्ट की बैटरी है और उसका कैप आपने गुम कर लिया है तो ये वीडियो आपके लिए है तो हम सीखेंगे बैट्री का क्या बनाना हम ले रहे हैं दो छोटे वाइर अब हम लेंगे अलुमॉनियम फॉाइल अगर आपके बास अलुमॉनियम फॉाइल नहीं है तो आप टैबलेट के रैपर्स का वी उज़ कर सकते हैं यह भी ऐल्मॉनियम होते हैं और पता है ऐल्मॉनियम गुड कंड़क्टर ओफ एलक्रिसिती होते हैं अब इस छोटे वायर को हुप के सेप में मोड लेंगे अब इस वायर पे फॉयल को रैप करना सुरू करेंगे अब ऐसा ही हमें दूसरे वायर के साथ भी करना है देखिए है ना यह आसान एक फॉयल को थोड़ा बड़ा रैप करना है और एक फॉयल को थोड़ा सा छोटा रैप करना है हमें ऐसा इसलिए करना है क्योंकि यह बैटरी में इजली फिट हो सके अब हमें कार्ड़ बोर्ड को रेक्टाइंग्लर सेप में काट लेना है अब इन वायर्स को ग्लू की मदद से कार्ड़ बोर्ड के ओपर चिपका लेंगे अब क्लीन लूप के लिए आप दोनों वायर्स को चिपका भी सकते हैं या फिर नहीं भी चिपका सकते हैं तो यह देखिए अब हमारा बैटरी कैप रेड़ी हो चुगा है अब यह देखिए ऐलमूनियम फॉयल इसली इसमें फिट हो रहा है तो चली आप इसे टेस्ट करते हैं कि यह काम करता है या फिर नहीं तो अब मैंने यहाँ पे एक छोड़ा सा एलीडी ले लिया है तो गाइस आप देख सकते हैं कि यह एलीडी गलो कर रहा है नॉर्मली तो अब आप देख सकते हैं कि यह सच में गलो कर रहा है तो अगर आपको यह वीडियो इंट्रेस्टिंग लगी हो या फिर थोड़ी सी भी हेलफुल लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेर आइकन दवाना ना भूले तो मिलते हैं एक और नए वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए राम राम